to my youtube channel वैशनभी फ्री एजुकेशन क्लासे friends जल्दी से फटाफट से सभी लोग जुड़ चाहिए जिससे कि अपनी जो क्लास है एकदम धुआधार क्लास स्टार्ट हो सके फटाफट से सभी लोग जुड़ेंगे और और सभी लोग बताएंगे थोड़ा सा कि आवाज क्लियर है या फिर नहीं आडियो वीडियो क्लियर आ रहा है या फिर कोई प्रॉब्लम आ रही है सभी लोग बताएंगे पटाफट से सभी लोग करेंगे सब के लिए है शाबास ओल के लिए शाबास चलिए हमादे साथ काफी लोग जुड़ चुके हैं चलिए शाबास बिल्कुल टाइम से आ जाए करिए सभी लोग बिल्कुल टाइम से जो टाइम आपको दिया जाता है टाइम से सभी लोग आ जाए करिए शाबास हमारे साथ जुड़ चुके हैं काफी बच्चे चलिए एक बार नाम ले लेते हैं फिर अपनी क्लास को एकदम धूमधार तरीके से स्टार्ट करते हैं ठीक है और एक चीज और यादर कीगा जो बच्चे चैनल पे नए हैं उनके लिए साथ बजे डेली क्लास होती है तो आपको डेली शाम को साथ बजे जुड़ना है और रात में नौ बजे आपकी धूमधार क्लास होती है उसमें भी आपको जुड़ना है ठीक है और यह जो आपके प्रेक्टिस सेट चल रहे हैं राकेज को स्वामी के इसकी हमने प्लेलिस्ट बना दी है जिसके पिछले मॉडल पेपर छूड़ चुके हैं वो स्टार्टिंग से कंप्लीटली पढ़ सकते हैं ठीक है और जिन्होंने मतलब पढ़ लिए हैं वो भी दोबारा से रिवीजन कर सकते हैं हमने प्लेलिस्ट बना दी है ठीक है तो चलिए सभी लोग जोड़ चुके हैं रमा शंकर हाँ सभी लोगों को गुडीबनिंग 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 वेरी गुड हाँ शारदा जी भी आ चुकी है चलिए हाँ सभी लोगों को गुडीबनिंग एंड राधी राधी जैस्टी किश्न चलिए अब क्लास अपनी स्टार्ट करते हैं ठीक है इसके पहले हमने काफी सारी चीजे पढ़ा दी हैं अगर आपने नहीं पढ़ी है तो प्लेलिस्ट हमने हर चीज की बनाई हुई है आप लोग जाकर पढ़ सकते हैं ठीक है और जो बच्चे चैनल पे नए हैं सब्सक्राइब नहीं की हुए हैं तो फटा फट से कर दीजेगा चलिए पहला क्वेच्चन आपसे पूछा जा रहा है राश्ट्रि आदनिक कला संगरहा ले नई दिल्दी में सुरकषित चांदनी रात में महिला क्या पूछा जा रहा है पूछा जा रहा है चान्दनी रात में महिला सुरक्षित कहां है नई दिल्ली में किसका चित्र है ये हाँ आंसर होगा आपका आप्शन भी राजा रवी वर्मा का है ठीक है चान्दनी रात में महिला दूसरा क्वेशन है आपके स्क्रीन पर 1963 में ब्रिटिस इन्फॉर्मेशन सर्विस ने किसे दुनिया के सर्विस रेष्ट 18 पच्छी चित्रकारों की एक प्रतिस्ठित सूची में शामिल किया है हिम्मत शाह क्रपाल सिंग शेखावर प्रोफेसर दिवकी नंदन शर्मा पी अन चोयल क्या होगा? सेकेंड कसी अच्छा शाब बास बिलकुल सही बताया है सेकेंड कसी प्रोफेसर दिवकी नंदन शर्मा बिलकुल सही है आगे बढ़ते हैं किस कलातमक आंदोलन से संब्बन दिस थे? सभी लोग टाइम से बिल्कुल साथ बचे उपस्तित हो जाएगे हाँ, क्या होगा, थर्ड का वेरी गुड, बिल्कुल करेक्ट है, option C, ये है यथार्थ बाद ठीक है, हाँ, बिल्कुल सही दे रहे हैं, आप लोग, बिल्कुल सही दे रहे हैं, वेरी गुड आगे, कुछा जा रहा है, integrals of our torso, बताइए, इसके मूर्तिकार कौन है सॉरी, बताइए, इसको क्या होगा, बल्वीर सिंकट, अशोक पिर्जापती, हिमत्षा, रागव, कनेरिया integrals of our torso, बताएंगे सभी लोग, पोर्थ का, वेरी गुड, श्यापास बिल्कुल correct है, option A, ये हैं, बल्वीर सिंकट, आगे पदम विभूशर पाने वाले पार्मा, नंदिलाल बोस, सुधीर खास्तगीर, या अशोक राय क्या हो जाएगा answer, पटाफट से बताएंगे सभी लोग विप्तिका क्या होगा, वेरी गुड बिल्कुल सही है, ये हैं, नंदिलाल बोस, जिनको पदम विभूशर मिला था, ठीक है तत्यो बोधनी पत्रिका से कौन सम्मंदित था, राजा राम मोहन रहे, द्वारिका नाथ, देवेन नाथ, अक्ष कुमार दर्थ, बताएंगे, तत्यो बोधनी पत्रिका, वेरी गुड, शाबास, बहुत सही बता रहे हैं आप लोग, बहुत सही, वेरी वेरी गुड, ठीक है हाँ सभी लोगों को गुडिवनी टाइम से आए करें ठीक है आगे बढ़ते हैं धन्राज भगत की मूर्ती है spirit of work काम का जोश किसके संग्रह में है बताइए सबसे पहली बात किसकी मूर्ती है धन्राज भगत की और संग्रह पूछा जा रहा है तो आपको बताना है रास्टी आगने कला संग्रहाल है नई दिल दीन है ठीक है देखिए एक चीज याद रखिए कमेटी बन चुकी है 12 सदसी अब बिलकुल से जोरो शोरो से अपनी पढ़ाई पर बिलकुल से लग जाईए क्योंकि अब ज्यादा टाइम नहीं देंगे ये लोग क्योंकि पूर ये चुनाव हो जाए चुनाव के बाद कभी भी कुछ भी हो सकता है इसलिए अपनी बिलकुल से तयारी परफेक्ट रखिए लग जाईए बिलकुल से क्योंकि अब इसके बाद पंच वरसी योजना बन चुकी है आपकी भरतियां ये तो पता है सभी को 5 साल तक कुछ नहीं अप्शन भी हो जाएगा आगे उडिशा का प्राचीन नाम क्या था उतकल प्रदेस कलिंग उडिया ओडिशा नाइंद का क्या है सभी लोग करेंगे और एक चीज और रात में 9 बजे रात में 9 बजे जो आपका ये टाइम है ना इस टाइम हम आपकी जो राकेश गोस्वाम ठीक है हाँ 25 सरी 9 का क्या होगा हाँ आप्शन ने हो जाएगा ये है उतकल प्रदेश आगे बढ़ते हैं क्या मिट्टी के बर्दन बना ला 9 पाशार काल से सम्मंदित है सत्य असत्य सत्य हो सकता है असत्य है बताइए क्या होगा 10 का बिल्कुल आप्शन ने ये है सत्य प्राचीन भारत में क्रसी का प्राचीन तम उलेक कहां से मिलता है बोरी मेहरगड इनाम काउं गिबुन्द बताइएंगे 11 का क्या होगा बिल्कुल सही है आप्शन भी ये है मेहरगड सिंदुगाटी सब्विता की सबसे बड़ी इमारत कौन थी मोहन जोद्रों का महाजलकुंड मोहन जोद्रों का इसनानागार हडपा का महल मोहन जोद्रों का अननागार बताएंगे सभी लोग टेल्ट का क्या होगा सभी लोग फटा-फट से करेंगे आंसर अधे जिंदुगाटी सब्विता की सबसे बड़ी इमारत पूची गई है हाँ आंसर होगा आपका ऑप्शन दी मोहन जोद्रों का अननागार वेरी कौट उत्तर प्रदेश से सम्मंदित कलाकार कौन है दिलीप तामुली जॉन डगलस मुकुल पमार कोई नहीं 13 क्या होगा सभी लोग बताएंगे शापास बहुत सही बताएं है ऑप्शन सी हो जाएगा मोकुल पमार जो है यह आपके उत्तर प्रदेश से जिलेटेड है आगे सिंदुगाटी के समाज में कौन सा पशू सक्ति के प्रतीक से सम्मंदित है क्या होगा व्रशप घोड़ा सि कर दीजे एक दूसरे को एकदम जमीन हिलनी चाहिए इस तरह से क्वेश्चन आने चाहिए आप लोगों के 14 का वेरी गुड बिल्कुल सही है ऑप्शने यह है व्रशप स्पीड बढ़ाएं पूचह जा रहा है जगाई मधाई उद्धार बताएं टैंप्रा में है इलहाबा कुमार फलदार ऑप्शन बी हो जाएगा करेक्ट आगे बढ़ जाते हैं राश्टी संग्रहाल है नई दिल्ली के प्रथम महाने देशक कौन थे पुपल जैकर डॉक्टर ग्रेस मोले कपिला वात्सयायन सी शिवराम मूर्थी सभी लोग करेंगे 16 शापास वेरी गुड क्य क्या हो जाएगा अंसर बहुत सही बहुत सही बहुत सही बहुत सही बिल्कुल करेक्टी है ऑप्शन भी हो जाएगा डॉक्टर ग्रेस मोले आगे फोल्डर विज्यापन की किस रेड़ी के अंतरगत आता है पारगमन विज्यापन बाह छेत्री विज्यापन प्रत्यक्ष मे के अंतरगत आता है याद अगना है आगे आगे है विख्यात चित्रकार राजा रवी वर्मा का चित्र विश्व मित्र और मेन का जो की तेल में बनता है ये कहां पर सुरक्षित है नई दिल्ली वाराणसी प्रियाग राज लपनौ बगाएंगे सभी लोग कहां पर है शाबास कुछ बच्चे तो देखते ही आंसर बिल्कुल से निशाने पर लगा देते हैं चलो सभी के बिल्कुल करेक्ट आ रहे हैं और ये चित्र किसका है बताईए मनीशी डिये चितीनरनाथ मजूंदार असित हलदार अरुण चेकली बताईएंगे सभी लोग 19 का क्या होगा 19 का option क्या होगा very good बिल्कुल सही दे रहे हैं मन्दिर और च्छाओं तो किसका है ये मनीशी डिये का है ठीक है आगे पूछा जा रहा है राम गोपाल विजे वर्गी का शूप्रसिद्य चित्र कमल कन्या कागसपर जलरंग से बनता है कहां पर सुरक्षित हैं हैदराबाद, नई दिल्ली, प्रियागराद, जैपुर 20 बताएंगे सभी लोग ये है इलहाबाद संग्रहाले इलहाबाद में है ठीक है आगे रित्विक घटक ने निम्ले लिखित में से किसके बारे में संबाद और चर्चा के रूप में एक व्रत्य चित्र बनाया है चित्तामणीकर, सोमनाथोर, राम किंकर बैच, मीरा, मुखरजी 21, क्या होगा फटा-फट से करेंगे सभी लोग आंसर 21, शाबास, बहुत सही, बहुत सही, सभी लोगों का एकदम ऐसा लग रहा है जैसे एक ही व्रत्ती ये सभी आंसर कर रहा है ओप्शन सी हो जाएगा, राम किंकर बैच शेर साह सूरी के मकबरे की भूतन योजना कैसी है? वर्गाकार, सटकोडी, अस्टभुजाकार, आयताकार 22 का क्या होगा? बिलकुश सही है, ये जो सेशा सूरी का मकबरा है वो कैसा बना है? अस्टभुजाकार बना है, ठीक है? याद रखना है आगे, इलाभाद संग्रहाले में प्रदर्शित वेडी स्रंगार किसका चित्र है? नंदलाल बोस, राम गोपाल विजय बर्गी, असित कुमार हलदार, यामनी राय 23 करेंगे सभी लोग फटा-फट से? क्या हो जाएगा अंसर आप लोगों का? 23 का शाबास सबके सतरंगी आ रहे हैं, अब तो सबके सतरंगी आ रहे हैं हाँ, वेरी गुड, ऑप्शन डी हो जाएगा, यामनी राय होगा, ठीक है? आगे मनसूर और मनोहर, किसके मनसूर दर्बारी चित्रकार है? मनसूर मनोहर, शाह जहां, जहांगीर, अकबर, हुमारी क्या होगा आँकर? आपसिंदी खेल है, जहांगीर, अगे अब आ रही है, अब सही है, अब सही है, अब सही है, अब वोइस सही है, अरे जल्दी बताओ, जी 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 जी, सही है, ठीक है, नो मैम, चलो, हाँ, 25 का क्या होगा? अब सही है, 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 अब बताएंगी सभी रूप सही आ रही है सही है बताओ अब सही आ रही है कि नहीं आ रही है ये बताएंगी से सही है चलो ठीक है आगे बढ़ते हैं 26 मैडोना एंड चाइल्ड जो की मार्वल से बनता है ये मूर्ती है किस ने बनाया है फिलिप किंग ने डोना टेल उने मैलोल माइकल एंजिलो 26 का क्या होगा दिल्कुल सही है आप्शन दी ये है माइकल एंजिलो आगे कला ये थार्थ अनुकरती का अनुकरण है ये किस ने कहा है प्रेटो प्रोचे टॉलेस्टाय 27 क्या होगा बिल्कुल सही है दो लोगों में लडाई हो गई तो उन्होंने प्रेट बार-बार पेकी मतलब अनुकरण किया आगे तक्षशिला बिश्व विद्यले किस इस्थान पर है भारत में है पाकिस्तान में अफगानिस्तान बरबा बता दो अफगानिस्तान में क्या कि बरबार में है बताऊ अच्छा भारत में भारत में कब से होने लगाई है चला ऑप्षण भी होगा पाकिस्तान में आगे चलते है आगे पूछा जा रहा है आपसे शेखर सेन क्या है नाटककार, चित्रकार, मूर्तिकार, छायाकार बताइए क्या होगा ट्वर्टी नएग शेखर सेन हैं कौन नाटककार है ठीक है आगे आगे हैं एक गतिशील बिंदू के अंतहीन प्रियोग को क्या कहते हैं रेखा, आखार, ओद, रेखा चेट बताइए 30 का क्या होगा सभी लोग करेंगे फटा-फट से आप्शन ए रेखा आगे इन में से कौन सा एक उश्ण वर्ड है नीला, बैगनी, हरा, लाग कौन हैं, बता दू 31 बिल्कुल सही है आप्शन डी ये है लाग भार्टी चित्रकला का मूल तक तक तो क्या है रेखा, रंग, सीर्शक, धर्व 32 ओप्शन ए ये है रेखा कला द्रश्यमान का पुनृत पादन नहीं करती बल्कि ये द्रश्यमान को बनाती है किसने कहा है फ्रांसिस पेकन, पॉल किली, वैसली कॉंडेंस की, जार्ज रुवा 33 बेरी कुट ओप्शन भी, पॉल किली ने कहा है कला द्रश्यमान का पुनृत पादन नहीं करती बल्कि ये द्रश्यमान को बनाती है शहीद इस्मनती, पटना इसका शिल्पकार कौन है शंखो चौदरी, डीपी राय चौदरी राम खिंकरबैज, धमराज, भगत 34 का क्या होगा, सभी लोग बताएंगे ओप्शन भी, ये है डीपी राय चौदरी बिंसेंट वान कॉप का जन्र कब हुए था 1853, 1860, 1865, 1850 35 का क्या होगा, सभी लोग करेंगे ओप्शन ये है 1853 किस पत्रिका का सम्मन्द उत्तर प्रिदेश से है कलादीर का, सम्कालीन कला, कलावार्ता, कलाव्रियोजन 36, क्या हो जाएगा अंतर सही है, ओप्शन C, कलावार्ता आगे रोमन कला का जन्र हुआ ग्रीक एवं इट्रक्षन कला से, इजिप्ट कला से, गोथिक कला से, बरोक कला से 37, 46 अभी लोग फटा फट से ओप्शन A, ग्रीक एवं इस्ट्रक्षन कला से, ठीक है यंत्र प्रमाप, एक सेकेंड यंत्र प्रमापी, गोउज, निम्न लिखित में से क्या है, संतल छेनी, कास्ट के उत्कीरन के लिए अर्ध गोलाकार छेनी, पत्थर के उत्कीरन के निमित अमुकीली छेनी, मिट्टी निर्देशी, यत्र, 38 का क्या होगा सभी लोग करेंगे, बहुत सही, ऑप्शन भी, कास्ट के उत्कीरन के लिए अर्ध गोलाकार जो छेनी होती है न, उसी को हम गोउज या फिर यत्र प्रमापी बोलते हैं, ठीक है आगे, किसने वीनस का जन्व चित्र चित्रित किया है, मातिस, सल्वाडो डॉली, सांद्रो वोतिचेली, लियो नौर्डो दा, विज्जी, बताएंगे 39 क्या होगा बिल्कुल सही है, ऑप्शन सी, ये है सांद्रो वोतिचेली, ठीक है आगे चलते हैं, वियत नाम के सैनिकों को समर्पित, वी आकाल के काले रंगी के ग्रेनाइट की दीवारों वाले इसमारक का निर्मार किया है माया लिप, जीबेस वॉक्षी, राबर्ड स्मिंसन, अल्फरेड लेसली, फोटी का क्या होगा बहुत जल्दी आये हैं आप, प्रेम लता, मिश्टर जी जब क्लास ओप होने वाली होती है, तब कुछ लोगों का सवेरा होता है ओप्षन ए, ये है माया लिप, आगे ट्रांस्पिग्रेशन, कास्ट पर टेमपरा से, और किसने चुत्रित किया है, छापेंगे लिओनार्डो, रैपल, पिका को होड़ ला है, बताईए, पोटीवन ये है रैपल, ठीक है, आगे बढ़ते हैं, लीडा और हन्स, किसने चुत्रित किया है मोनिग, पिकासो, लिओनार्डो, परडिनान, होल्डर, पोटीटू, क्या होगा अंसर, पटापट से करेंगे अंसर बिल्कुल सही है, ऑप्शन सी, ये है लिओनार्डो, दविंच, ठीक है, आगे मेजो टिंट और ड्राइ पॉइंट में साजह घटक है, कथोरता, म्रदुला, सुरी, म्रदुता, सम्तलता, सुश्कता पोटीट्री का क्या होगा, बताइए, कथोरता, म्रदुता, सम्तलता, सुश्कता चलो, पोटीट्री का क्या होगा, हाँ, बेरी कुट, ऑप्शन भी, ये है, म्रदुता हो जाएगा, ठीक है, आगे, कलाप्रती, ब्लु सर्क्रिस, किसने चित्वित किया है, जॉन मीरो, पाब्लो पिकासो, हैंजी मार्दिस, मार्क शागाल, पोटीपोर का क्या करेंगे, अ शाग बचे, और, कब एक्जाम की डेट आजाएगी, आपको पता भी नहीं लगेगा, ठीक है, इसलिए बिल्कुल से धुन अधार प्रेक्टिस सेट करते रही है, बस, इन में से कौन सा मकबरा, सम्मंतिज शासक के चीवनकाल के दोरान ही बनवाए गया था, सिकंद्रा में अकबर का, डिल्ली में हमायू का, लाहोर में जहांगीर का, काबुल में बाबर का, 45 का क्या होगा है, जल्दी जल्दी से ये वाले प्रेक्टिस सेट हो जाएगा आपके डेली, फिर हम आपके बिल्कुल से अंदर वाले क्वेश्चन निका लेंगे, जो आपके एक्जाम के आपके एक्जाम में 100% छपेंगे, ऑप्शन डी हो जाएगा, आगे, चैडविक क्या थे, बताइए, क्या थे, 46, और जो बच्चे चनल पे नए हैं, सब्सक्राइब नहीं की हुए हैं तो कर लेना, ठीक है, क्योंकि आप क्वेश्चन आपके फिल्कुल दमाकेदार वाले आने वाले हैं, डली हमको, शामको 7 बजे मिलेंगे, ऑप्शन बी, ये ब्रिटेन के मूर्थिकार, आगे, 1964 हिस्वी में, वर्ल्ड क्राफ्ट काउंसिल, बताइए, क्या होगा, AISPL की इस्थापना की थी, बताइए, जवाहर लाल नहरू, कमला देवी चट्टो पाथ्य है, हैं, हैंजी मूर, पाबलो, सारी, पाबलो पितास, 47, क्या होगा, अंसर, बिल्कुल करेक्ट दिया है, कमला देवी चट्टो पाथ्य है, ठीक है, आगे, लगू चित्रकला, भारत के किस हिस्थे में, विक्सित हुई है, उत्री, उत्तरपश्यम, उत्तरपू, बताइए, 48 क क्या होगा, ऑप्शन सी, ये पूरवी हिस्थे में हुई है, आगे, क्राप्ट्स, काउंसल ऑफ इंडिया की स्थापना किसने की है, सतीज गुजराल, किरण गुजराल, कमल कृष्ण, स्रीमती, कमला देवी, चटो पाथ्य है, बताइए, ख्लास कैसी लग रही है सभी को, पसंद तो आ रही है ना, बताइए चल्दी से, ऐसे ही आप लोगों के ना, जितने भी प्रेक्टिस सेट आप मिलने वाले हैं, बिल्कुल एकदम धुआधार मिलने वाले हैं, एक मिनट कभी टाइम वेस्ट नहीं होने वाला, यही है आपका स्रीमती कमला देवी चटो सापताहिक दिनमान, हिंदी पत्रिका, 1965, इस भी में इस थापित होता है, इसका प्रकाशन कहां से होता है, लखनव, दिल्ली, कोलकाता, होंबई, चलो, शाबबास, क्या होगा इस कांसर सब लोग करेंगी, 50 का, बेरी नाइस ग्लास, शाबबास, चलो, 50 का क्या होगा, ऑप राज बली के दर्प का दमन करने के लिए विष्णु में कौन सद रूप धारण किया था, वामन, वरा, राम, नुर्शे, 51 बेरी गूट, ऑप्शन ए, ये है, वामन, आगे बढ़ते हैं दिलवाड़ा में प्राप्त, पांच मंदिरों का समूभ लिखित में से कौन सा है, सभी लोग शाब के बताईए, आपके सामने ऑप्शन है, थोड़ा सा रुख जाएंगे, ताकि आप लोग अच्छे से पढ़ लें, वैसे बिना पढ़ें, आप लोग बहुत जल्दी आंस सत्रंग आएंगे, ओप्शन ए हो जाएगा, ठीक है, विमल वसाही, लून वसाही, और फिर पितलहत, पाशनात, महभी स्वामी, ये जो पाचो है, ये कहां है, दिलवाड़ा में, ठीक है, हाँ, ओप्शन ए होगा, आगे बढ़ते हैं, अमरावती स्तूप कहां है, बतादो बहुत सिंपल, महाराष्ट, मद्ध प्रदेश, करना टक, मैं, दोनों सेम है, ओप्शन ए और टी, अच्छा, हाँ, ओप्शन ए और ओप्शन दी, बिल्कुल सेम है, चलो ठीक है, ए और टी जसने दिया है न, उसका सहीग है, ठीक है, बताएगे 53 का क्या होगा, अमरावती स कहां पर है, सभी लोग बताएगे, क्या होगा, इसका अंसर 53 का, हाँ, वेरी गुड, ओप्शन दी, आंध्र प्रदेश में, दिल्वाडा जयन मंद्रों को किसके द्वारा बनमाये गया है, विमल शाह, चैमुंडा राय, अशोक, कनिश्क, छापेंगे सभी लोग, पोटी, सुरी, 54, ओप्शन क्या होगा, ओप्शन ए, विमल शाह, ठीक है, आगे, एलोरा का कैलास मंदिर किसको समर्पित है, शिव, बुद्ध, महावीर, आदिनाद, कैलास मंदिर है, तो भाई, किसको समर्पित होगा, अपने संकर जी को, होले बाबा, आगे, दिल्वाडा के लूना वशाही मंदिर में आदिनाद की मूर्ती की आँखें किस बहुमूल्य रत्म धातों से बनी पी, सोना, मूती, स्वरी, मोती, हीरा, पन्ना, बताईए, क्या होगा, 56 का, आप्शन, सी हो जाएगा, हीरे से बनी, ठीक है, याद रखना है, भारत में पाई जाने वाले, मध्य यूगीन मंदिरों में सबसे बड़ा, सबसे अलंक्रित और सबसे अधिक सुरक्षित कौन है, बता दो, कौन है बही है, यहाँ, अपने भारत में सुरक्षित, 57 में, बिल्कुल बही है, जो यह अपने महादेव है न, घुले बाबा, गंदरिया महादेव है, यह मंदिर सबसे सुरक्षित है, चौर पंचासी का किसके द्वारा लिखा गया है, वास्यायन, विल्धर, यह शोधर पंडित, कल्धर, बताओ, वास्यायन के द्वारा लिखा गया है, क्या, बताओ, 58, अच्छा, विल्धर के द्वारा, चलो, माल लेते हैं, option B, आपको, correct, आगे, तंजौर पेंटिंग मराठा पीरियड, पुस्तक के लेखा कौन है, आनंद कुमार स्वामी, वोसी गाउंगली, जया अपका स्वामी, जोकिस जोग, 59, क्या हो जाएगा, अंसर, option C, यह है, जया अपका स्वामी, आगे चलते हैं, एरोरा की किस संख्यक गुफा के द्वार पर देवी गंगा की आ शापास, बिल्कु सही है, तो गदेडी गंगव नहीं है, आपके, 21 में है, ठीक है, आगे, संख्यकत नाट्र शास्त्र पर सबसे पुरानी किताब के लेखा कौन है, अभीना उखुप्त, भरतमुनी, काली दास, कोई नहीं, 61, क्या होगा, 61, बताएंगे सभी लोग पटापट से, बिल्कु सही है, ऑप्शन भी, यह है, भरतमुनी, ठीक है, आगे, 62, पुछा जा रहा है आपसे, चलिए, जम्मू शैली का 1746 ईसली में निर्मित, जम्मू राजा बलवंत सिंग बाज लिये हुए, कागज पर टेंपरा में बना है, ये चित्र कहां सुरक्षित है, डोगरा आर्ट गैली, जम्मू, रास्ट्री संग्रहाले निगिल्ली, इलाहबाद संग्रहाले प्रियागराज, भारत कला भावन, वाराजी, बताएंगे से फटाफट से, और जो बच्चे चैनल पे नए हैं, सब्स्क्राइब नहीं किये इसके रचना का पूँचा जारा है, किशवदास, ये शोधर पंडित, जैदेव, नगनदीत, बताएंगे सभी लोग क्या होगा, संकत जी, चलिए, 63, क्या होगा, शाबाद, बिल्कुल करेक्तिये हैं, ये हैं कौन, जैदेव, रसिक प्रिया किसकी है, बताओ, पूँचा जारा है, कांगड़ा शैली का प्रशद चत्र, राग हिंडोला की रागनी वशनती, भाती संगीत पर आधारित स्वरावली है ये, और कहां सुरप्षिक है, नई दिल्ली, बोस्टन, लंदन, वाराद, बताएंगे सभी लोग पटा-पट से क्या होगा, आज़र लास्ट चल रहे हैं, फिर भी सुलो, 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 हाँ, बिल्कुल जही है, ऑप्शन ए, यही आपकी नई दिल्ली में ही, आगे, पारंपरिक रूप से, लास्ट पैस्टन, पारंपरिक रूप से, पांडवों के किले के रूप में प्रिद दिल्ली का वह किला, जो उसी टीले पर इस्थित है, जहां कभी इंदर प्रस्त नगर हुआ करता था, पुराना किला, लाल किला, राय पिथोरा, तुगलका बात किला, बताएंगे, 65 को क्या होगा, सभी कुल सही दिया है, ओप्शन, ए, पुराना किला, अच्छे जल्दी से एक क्वेशन बताएंगे, पटाफ़ से, 1890 का जो ग्रुब है न, वो कहां पर गठित हुआ था, पता है किसी को, 1890 का जो ग्रुब था, वो कहां गठित हुआ था, बंबई, कलकत्ता, पठना, इसे, कहां पर हुआ था, शापास, बड़ोदा में, ठीक है, याद रखना है, कहां पर हुआ था, बड़ोदा में हुआ था, याद रखना है, अच्छा ये बताईए, अमरता शेरगिल के कारे को किसने प्रोप साहिद किया था, पिकासो, यामनी राय, पॉल गॉगन, और व गॉट, बटाईए, अमरता शेरगिल के कारे को किसने इप्रोप साहिद किया था, किसने, यामनी राय में किया था, ठीक है, अच्छा एक व्यश्शन बताईए, प्रगति वादी समूख का कौन सा चितरकार है, जो जाकर पैरिस में बत गया था, बताईए जलदी से, जो पै जो पारिस में जाकर बस गय थे वेरी कुट यह थे रजा कौन थे यह रजा थे नेक्स्ट पूसते हैं आप से शेलोज मुखर्जी कौन है अकारवादी हैं रंगवादी गन्चित्रणवादी है और प्रभावादी बतन से टाउ दो शैलोज मुखर जी कौन है? आकारवादी, रंगवादी, घंचित्रणवादी, प्रभाववादी देखो एक चीज याद रखना कि ठीक है, चल्ड़ किस ने दिया है या आंसर? विश्राम जी ने, वेरी गुड़, इन्होंने आंसर सही दिया है प्रभाववादी, यह जो है ना, यह प्रभाववादी है, ठीक है? याद रखना है अच्छा, यह बताईए कि एक क्वेश्चन बता दीजे कि अब सब सिंपल सिंपल क्वेश्चन आ रहे हैं, चलिए, चलिए, यही तक रखते हैं, ठीक है? आज की जो क्लास है, आज हम यही तक रखते हैं अच्छा, रंगवादी और प्रभाववादी में कन्प्यूजन होता है अच्छा देखो, अभी वेंजनावादी आ जाए यह प्रभाववादी आ जाए? ठीक है? दोनों आपके श्रलोद मुखरजी के ही हैं, ठीक है? याद रखता है चलिए, अच्छा, यह बताईए जल्दी से कि अमरता शेरगेर की मा कौन थी? बताईए अमेरिकी थी, भारती थी, अंग्रेज थी या फिर एक और कोई लिए लिजे हंगेरियन थी, बताईए कौन थी? बताईए सभी लोग फटा-फट से हंगेरियन थी, बेरी गुड अच्छा, एक और बता दीजे, भारत के एकमात्र कलाकार जिनके चित्र प्रिकासों के साथ प्रदर्शित हुए थे? बताऊ, प्रिकासों के साथ किसके चित्र प्रदर्शित हुए थे? रामकुमार, केके हैबबर, मकबूल, फिदा, फिदा, आरा शाब्बास बिल्कुल सही है ये हुसेन के साथ दर्शित हुए थे ठीक है अच्छा ये बताईए केके हबबर के अंदिम दिनों की चित्रशैली कौन थी ती अलंकारिक रेखातमक वास्तावधर्मी शास्त्री सबी लोग बताएंगे केके हबबर के अंतिम दिनों की चित्रशैली कौन थी रेखातमक थी कैसी थी ये रेखातमक थी याद रखना है ठीक है चलिए अच्छा ये बताएए चटक रंगों का प्रियोग किस ने किया था यामनी राय अमरता शेर गिल केके हैपर नंदलाल बोस बताएए चटक रंगों का यूज किस ने किया था बिल्कुल सही है यामनी राय ने किया था ठीक है अच्छा ये बताएए रवीन नाथ टैगोर की पहचान किस रूप में नहीं है बताना है किस रूप में नहीं है चित्रकार, कभी, मूर्थिकार, कहानेकार बताएए क्या होगा क्या होगा अंसर इसका शाफ पास बिल्कुल सही है ये मूर्थिकार नहीं थे बलकि चित्रकार, कभी, कहानेकार ये सब चीजे इन में थी अच्छा बताओ जल्दी से एनेस बेंदे का शित से कौण नहीं था ठीक है कौण नहीं था अच्छा बताओ आरा अपने किस कारे के लिए फेमस है चेहराचत्रांकन नगन चित्र इस्थिर वस्तू चित्र और प्रकती चित्र बताईए आरा अपने किस काम के लिए फेमस है शाबबास बिल्कुल सही है इस्थिर वस्तू चित्र के लिए ये फेमस है ठीक है अच्छा बताओ नंदलाल बोस का जन्म कहा होता है मुंगेर कलकत्ता 24 परगना शांत में किसमें होता है किस में होता है किसमें होता है क्या पूछा है नंदलाल बोस का जन्म कहां होता है मुंगेर कलकत्ता 21 परगना शांतिनिक ripping बहुंगेर में होता है में help 888 2018 1883 ठीक है 82 भी मिल जाता है कहीं के 1813 भी साफटाने कि अ ये तो बता लेंगे चलिए अच्छा ये बताए असित हलदार काहे के लिए जाने जाते हैं मूर्तिकार के रूप में मिनियेचर चित्रकार के रूप में और कभी कलाकार के रूप में आधुनिक चित्रकार के रूप में बताए असित कुमार हलदार काहे के लिए जाने जाते ह शाब बाद, बिल्कुल सही है हाँ चलो सब भूवे पड़े है ऐसी पूछ लेगा तो बस भवड़ा जाना, ठीक है देख लो चलो ठीक है, देखो याद रखना असितकुमार हलदार जो है न, एक कलपना शील भाव प्रवण, आधनिक चितकार होने के साथ एक साहितकार भी थे, शिल्पकार भी थे कला समालोचक भी थे, चिंतक भी थे कवी, बिशारक तथा, ये सब जो चीजे मिलती है ये सब आपके असितकुमार हलदार जाने जाते हैं ठीक है, अच्छा बताओ, राजा रभी वर्मा ने भारत में सर्व प्रिथम क्या इस्थापित किया था? आर्ट स्कूल, ओलियोग्राफी प्रेस, आर्ट गैलरी, आर्ट स्टूडियो बताईए कभी कला पाल, इसका बताईए क्या होगा? राजा रभी वर्मा ने भारत में किसकी स्थापना की थी? आर्ट स्कूल, ओलियोग्राफ प्रेस, आर्ट गैलरी, आर्ट स्टूडियो बहुत सही यह की थी, इन्होंने ओलियोग्राफी प्रेस की चलो, आगे बढ़ जाते, अच्छा यह बताओ, गांधी जी की दांडी यात्रा क्रती किसकी है? अवनिन नाट टैगोर, नंदिलाल भोस, शैलेन नाटे, राम किंकर बैज, बताईए मैं, प्रस्तुती करण, क्या बूल रहे हैं? प्रस्तुती करण, चलो, इसका बताओ, हमने जो पूछा आप से कि गांधी जी की दांडी यात्रा किसकी क्रती है? वेरी गोर, नंदिलाल भोस की है, ठीक है? चले, अच्छा यह बताईए, अम्रता शैरिकल ने सिक्षा कहां सल हाँ, पैरिस सली थी, ठीक है, आब यहीं तक क्लास रखते हैं, अब बहुत हो गया, अच्छा यह जल्वी से बताईए कि क्लास आपको पसंद आ रही है कि नहीं आ रही है, बताईए, जी मैम, जी बिल्कुल मैम, चलिया, बहुत बढ़िया है मैम जी, चलिया, शाबस, गुड़ लगी, आप लोगों के लिए, आप लोगों के लिए, आपकी पास्चात्य कला का इतिहास, राकेद को स्वामी की जो वर्लाइन बुक है, उसको हम, मतलब एक चैप्टर को एक दिन में निफ्टा देंगे, तो आपका 20-25 दिन में आपकी जो बुक है, कम्प्लीट हो जाएगी, मतलब एक वीडियो में ही एक चैप्रेस्ट मतलब कम्प्लीट करवा देंगे, तो आपकी वो बुक भी ज़दी से कम्प्लीट हो जाएगी, ठीक है, और यहां से आपका प्रेक्टिस सेट भी हो रहा है, और यह प्रेक्टिस सेट होने के बाद, जो प्रेक्टिस सेट आपके आने वाले हैं, वो इतने दंदार आने वाले हैं, कि अब हम क्या ही बताएं, जब आप लोग पढ़ेंगे, तो आप लोग खुती समझ चाहेंगे, ठीक है, क्योंकि वहां से 100% क्वेश्चन आना तय है, ठीक है, तो सभी को क्लास में जुड़ना है, शाह को साथ वजे और जो लो चलिए, ठेंक्यू मैम, किरपा बनाए रखे, बनी है, पूरी किरपा है, अभी बहुत कुछ आने वाला है, आप लोगों के लिए परेशन मत होईए, बड़ी है, आप लोगों के लिए प्रेक्टिस सेट आ रहे हैं, और जो प्रेक्टिस सेट आ रहे हैं, उनको कलती से भी म चोड़ने की, वो देख लेना, एक्जाम हॉल में एक बार जरूर सोचेगा, एक बार जरूर सोचेगा की काश मैंने वो प्लासे ले ली होती, और ये जो आपके मॉडल पर पर चल रहे हैं, ये जिसने छोड़ दिये, वो तो मैम और क्वेस्चन कराएं, कराएंगे, डेली क जैसे ही 8-10 स्केशिल करवा देने हैं, ओरली जो आपके लिए बहुत इंपोर्टेंट है, अब बस ज्यादा लंबी क्लास हो जाएगी, तो पढ़ने में मन भी नहीं लगेगा काफी बत जोगा, ठीक है, चलिए फिर अभी 2-4 दिन, 5 दिन बाद हम वो आली क्लास स्टार्ट करेंगे, आपकी जो पास्टार्ट पितला पाई की हास है उसको इस्टार्ट करेंगे, मैं मैं आपका सबसे पहला इस्टुडेंट हो, फस्ट दैंग, अच्छा, नाम क्या है आपका, फस्ट दैंग, चलिए, अब सभी लोग चाहिए, आ राफ चे खाना पीना खाईए, और रात को 9 बजे पिर से क्लास लगी है, तो रात को 9 बजे आप लोगों को देखना है, ठीक है, चलिए, फिर रखते हैं क्लास को, करते हैं, और आप लोग बढ़ियां मस रहिए, खुत रहिए, एकलम बिनतास रहिए, ठीक है, चलिए